Hello student, welcome to the Brains Up classes. आज अपन पढ़ेंगे क्लास एट की मैथ चैप्टर नंबर थ्री, Exercise है अपने पास में three point two. Question number one में आपसे बोला है find x in the following figures, यानी कि आपको इसमें एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, ठीक है। अब यहाँ पर जो ये एक्स बन रहा है ये कौन सा है, एक्सटीरियर, ठीक है, एक्सटीरियर एंगल है यहाँ पर। तो अपन जानते हैं, क्या जानते हैं कि sum of all exterior angle कितना होता है, 360 डिग्री। क्या लिख देंगे, वी नो दैट, हम जानते हैं sum of all exterior angle is equal to कितना होता है, 360 डिग्री होता है, ठीक है। तो यहाँ पर एक्सटीरियर एंगल कितना है अपने पास में, x प्लस यहाँ पर कितना है 125, ये भी एक्सटीरियर एंगल है, और ये भी क्या है अपने पास में, एक्सटीरियर एंगल है 125 इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, 360 डिग्री। अपने को x की वैल्यू कैलकुलेट करनी है तो अपन क्या करेंगे, इस 125 और इस 125 को ऐड करेंगे और राइट हैंड साइड में शिफ्ट कर देंगे। तो 125 और 125 कितना हो जाएगा, 250 डिग्री। इसको सब्ट्रैक्ट कर लेंगे, x की वैल्यू आ जाएगी अपने पास में, यहाँ से आएगा 0, 6 में से 5 को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ से 1, और 3 में से 2 को माइनस करेंगे तो 1, यानी कि x की वैल्यू आ जाएगी 110 डिग्री, ठीक है। ये तो हो गया इसका फर्स्ट मेथड। इसका सेकंड मेथड अपन इसको ऐसे भी कर सकते हैं, देखो ये इसका एक्सटीरियर एंगल दे रखा है तो इंटीरियर एंगल के लिए अपन क्या करेंगे, 180 में से माइनस कर देंगे तो इसकी वैल्यू पता लग जाएगी। इसी तरीके से 180 में से माइनस करेंगे, इसकी वैल्यू पता लग जाएगी इंटीरियर एंगल की, ठीक है। अब इसका पहले अपन इंटीरियर एंगल निकालेंगे, फिर बाद में एक्सटीरियर एंगल निकालेंगे। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले तीनों एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री, ठीक है। तो फिर इसकी वैल्यू पता लग जाएगी अपने को और 180 में से माइनस कर देंगे तो यहाँ से अपने को एक्सटीरियर एंगल पता लग जाएगा। लेकिन वो लॉन्ग मेथड हो जाएगा, अपने को यही मेथड अप्लाई करना है, ठीक है। इसी तरीके से इसका बी पार्ट है, यहाँ पर अपने को एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। ये भी कौन सा एंगल है, एक्सटीरियर एंगल है। तो सबसे पहले ये पता है अपने को 60 डिग्री है, ये सिंबल किसका होता है, 90 डिग्री का, ये एंगल है अपने पास 70 डिग्री, ये एक्स है, ये अपने को इंटीरियर एंगल पता है तो अपन इसका एक्सटीरियर एंगल कैलकुलेट कर लेंगे। कितना आ जाएगा, 180 में से 90 को माइनस कर देंगे, क्योंकि इंटीरियर 90 है तो फिर एक्सटीरियर भी कितना हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी वही सेम प्रोसेस, क्या लिखेंगे, sum of all exterior angle कितना होता है, 360 डिग्री। तो यहाँ से क्या लिखेंगे अपन, x प्लस ये एक्सटीरियर एंगल कितना है, 90 डिग्री, ये कितना है अपने पास में, 60 डिग्री, यहाँ पर है 90 डिग्री, सिंबल बना हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर कितना है, 70 डिग्री, इज इक्वल टू कितना लिखेंगे, 360 डिग्री। इनको अपन ऐड कर लेते हैं और राइट हैंड साइड में शिफ्ट कर देंगे। तो यहाँ से क्या लिखेंगे अपन, x is equal to 360 degree minus 90 को, 60 को, 90 को और 70 को, इनको क्या कर लेंगे अपन, ऐड कर लेंगे, ठीक है। तो देखो 90 और 90 तो क्या अपने पास में 180, ये तो हो गया 180 डिग्री, 180 डिग्री, और ये है 60 और ये है 70 डिग्री, ये हो गया 130 डिग्री। इन दोनों को ऐड कर लेते हैं, 0 8 9 10 11, 310 और उधर शिफ्ट कर देंगे तो माइनस में 310 बन जाएगा। अब 360 में से 310 को माइनस करेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा? 50 डिग्री। ये जगह इसका राइट आंसर। क्लियर है यहाँ तक? इसके बाद है इसका second question, find the measure of each exterior angle of a regular polygon. यानी कि एक रेगुलर पॉलीगन है अपने पास में, उसका क्या कैलकुलेट करना है? ईच एक्सटीरियर एंगल कैलकुलेट करना है। हर एक एक्सटीरियर एंगल जो है वो कितने कितने डिग्री का हो सकता है ये कैलकुलेट करना है। ठीक है, साइड कितनी देर की है? 9, और साइड दे रखी है अपने को 15 साइड। तो इसका आंसर कैसे लिखेंगे? सबसे पहले अपन लिखेंगे sum of all exterior angle, all exterior angle of a polygon कितना होता है अपने पास में? 360 डिग्री। ठीक है, is equal to 360 degree. Therefore each exterior angle, each exterior angle calculate करना है अपने को, ईच एक्सटीरियर एंगल कैलकुलेट करना है तो उसके लिए क्या लिखेंगे? Sum of all angle, sum of all exterior angle divided by number of side. ठीक है, नंबर ऑफ साइड। अगर अपन sum of all exterior angle में नंबर ऑफ साइड का डिवाइड कर देते हैं तो अपने को ईच एक्सटीरियर एंगल पता लग जाएगा। तो क्या लिखेंगे अपन? 360 degree divided by number of side कितनी है? 9 अपने पास में। ठीक है, 9 से कैंसिल आउट करेंगे इसको, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स यानी कि 40 डिग्री, यानी कि हर एक एक्सटीरियर एंगल जो होगा वो कितना कितना होगा? 40 डिग्री, 40 डिग्री होगा। ठीक है, इसी तरीके से इसका सेकंड पार्ट करेंगे तो यहाँ पे क्या लिखेंगे अपन? ईच एक्सटीरियर एंगल कैलकुलेट करना है इसका भी वही same process, each exterior angle is equal to 360 divided by number of side. ठीक है, 360 divided by number of side, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा? 24 डिग्री। ठीक है, तो अपने को ईच एक्सटीरियर एंगल कैलकुलेट करना है, उसके लिए क्या करेंगे? Sum of all exterior angle कितना होता है? 360 डिग्री होता है, divided by number of side divide कर देंगे नंबर ऑफ साइड का, तो अपने को क्या मिल जाएगा? ईच एक्सटीरियर एंगल। यानी कि अगर अपने पास में 9 साइडेड है तो उसका हर एक एक्सटीरियर एंगल कितना होगा? 40 डिग्री होगा, और अगर अपने पास में 15 साइड है तो उसका हर एक एक्सटीरियर एंगल कितना होगा? 24 डिग्री होगा। नेक्स्ट है question number 3, how many sides does a regular polygon have if the measure of an exterior angle is 24। आपको यहाँ पे क्या गिवन है? एक्सटीरियर एंगल की वैल्यू गिवन है। ठीक है, एन एक्सटीरियर एंगल गिवन है, यानी कि ईच एक्सटीरियर एंगल गिवन है, और क्या पूछा है? हाउ मेनी साइड, साइड पूछिए नंबर ऑफ साइड। तो क्या लिखेंगे? सिंस आपने को क्या पता है, each, each exterior angle, each exterior angle is equal to each exterior angle के लिए क्या करते हैं अपन, sum of, sum of all exterior angle, all exterior angle divided by क्या लिखा था अभी, नंबर ऑफ साइड, ठीक है। इससे फर्स्ट क्वेश्चन में, इससे प्रीवियस क्वेश्चन में ये लिखा था each exterior angle is equal to sum of all exterior angle divided by number of side. But यहाँ पर how many number of side, यानी कि नंबर ऑफ साइड कैलकुलेट करनी है, तो क्या लिखेंगे, therefore number of sides is equal to, तो यहाँ पर अपने को नंबर ऑफ साइड कैलकुलेट करनी है, तो क्या लिखेंगे, number of sides is equal to, देखो नंबर ऑफ साइड्स को यहाँ ट्रांसफर कर देंगे और ईच एक्सटीरियर एंगल को यहाँ शिफ्ट कर देंगे, तो क्या लिखेंगे, number of sides is equal to sum of all exterior angle, all exterior angle divided by each exterior angle. अगर अपन sum of all exterior angle में ईच एक्सटीरियर एंगल का डिवाइड कर देते हैं तो अपने को क्या मिल जाएगी, नंबर ऑफ साइड्स, यानी कि sum of all exterior angle कितना होता है, 360 डिग्री, ठीक है। और ईच एक्सटीरियर एंगल कितना दे रखा है, 24 डिग्री, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, नंबर ऑफ साइड्स आ जाएगा अपने पास में 15 साइड्स, ये जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है इसका question number 4, how many side does a regular polygon have if each of its interior angle is 165, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 3 में आपको यहाँ पर ईच एक्सटीरियर एंगल गिवन था, बट इसमें यहाँ पर इंटीरियर एंगल गिवन है, ठीक है। तो सबसे पहले अपन क्या लिखेंगे, let number of side be N, number of side अपन ने एज्यूम कर ली एन। अब यहाँ पे इंटीरियर एंगल गिवन है तो अपन इसको एक्सटीरियर एंगल में कन्वर्ट कर लेंगे, किस तरीके से, 180 में से माइनस करके। तो क्या लिखेंगे यहाँ पर, each exterior angle is equal to 180 minus 165 is equal to कितना आ जाएगा, 15 डिग्री, ठीक है। अब फॉर्मूला क्या होता है अपने पास में, number of sides is equal to sum of all exterior angle upon each exterior angle, ठीक है। तो यहाँ पर डिवाइड कर देंगे अपन, 360 में डिवाइड करेंगे किसका, 15 का, क्योंकि sum of all exterior angle कितना होता है, 360। अपने को एक्सटीरियर एंगल के बारे में पता था, इसलिए अपन ने इंटीरियर को किसमें कन्वर्ट कर लिया, एक्सटीरियर में, किस तरीके से, 180 में से माइनस करके डिवाइड करेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा, 24, यानी कि इसमें कितनी साइड्स होगी टोटल, 24 साइड्स होगी। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर 5, इसका फर्स्ट पार्ट है, is it possible to have a regular polygon with measure of each exterior angle is 22 degree, यानी कि ऐसा पॉलीगन बनाना पॉसिबल है क्या जिसका हर एक एंगल, एक्सटीरियर एंगल कितना हो, 22 डिग्री हो। तो देखो sum of all exterior angle कितना होता है अपने पास में, 360, ठीक है। अगर ऐसा पॉलीगन बनाना पॉसिबल हो तो 360 में 22 का डिवाइड होना चाहिए, ठीक है। उससे क्या मिलता है अपने को, नंबर ऑफ साइड मिलती है। तो यहाँ क्या लिखेंगे कि ऐसा पॉलीगन बनाना पॉसिबल नहीं है, क्यों नहीं है, no because 22 is not a divisor of 360, यानी कि जब अपन 22 में 360 का डिवाइड करेंगे, ठीक है, तो ये कंप्लीट टाइम डिवाइड नहीं होगा, फ्रैक्शन में डिवाइड होगा, और फ्रैक्शन में डिवाइड होगा, पॉइंट में डिवाइड होगा, तो यहाँ पर जो नंबर ऑफ साइड अपने को मिलेगी वो क्या मिलेगी, होल नंबर्स में नहीं मिलेगी, यानी कि ऐसा पॉलीगन बनाना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अपन इसमें, अ, sum of each exterior angle के, sum of all exterior angle के अंदर ईच एक्सटीरियर एंगल का डिवाइड करते हैं तो अपने को क्या मिलती है, नंबर ऑफ साइड मिलती है, ठीक है, जो कि यहाँ पर कंप्लीटली नहीं मिल पाएगी, होल नंबर में नहीं मिल पाएगी, ठीक है, इसलिए ऐसा पॉलीगन बनाना पॉसिबल नहीं है। सेकंड इन्होंने पूछा है कि ये अगर एक्सटीरियर एंगल नहीं हो सकता तो क्या ये इंटीरियर एंगल हो सकता है? तो देखो can be, can it be an interior angle of regular polygon, why हो सकता है क्या? तो देखो इंटीरियर एंगल के बारे में बोला है इन्होंने, तो अपन एक्सटीरियर एंगल कैसे निकालते हैं, 180 में से माइनस करके, तो 180 में से माइनस करेंगे कितना आएगा 158, जो भी 360 को डिवाइड नहीं करता कंप्लीट टाइम। तो क्या लिखेंगे, no, because each exterior angle, interior angle इन्होंने 22 दे रखा है इस बार, ठीक है, तो अपन क्या करेंगे एक्सटीरियर एंगल निकाल लेंगे 180 में से 22 को माइनस करके, कितना आ जाएगा 158, which is not a divisor of 360, जो कि 360 को कंप्लीटली डिवाइड नहीं करता, यानी कि अपने को नंबर ऑफ साइड जो है होल नंबर में नहीं मिल पाएगी। इसीलिए जो 22 है ना तो वो एक्सटीरियर एंगल हो सकता है और ना ही वो एक इंटीरियर एंगल हो सकता है किसी भी पॉलीगन के लिए। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 6, इसका ए पार्ट है what is the minimum interior angle possible for a regular polygon, यानी कि किसी भी रेगुलर पॉलीगन के लिए मिनिमम इंटीरियर एंगल कितना हो सकता है ये बताना है, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, द इक्विलेटरल ट्रायंगल, देखो रेगुलर पॉलीगन किसको बोलते हैं, जिसके साइड और एंगल्स क्या हो, इक्वल हो। The equilateral triangle being a regular polygon, equilateral triangle एक रेगुलर पॉलीगन होता है, ठीक है, ऑफ थ्री साइडेड, जिसमें तीन साइड होती है, at least measure of an interior angle 60 degree, तो उसका हर एक एंगल कितना होना चाहिए, 60 डिग्री होना चाहिए, तभी वो क्या बनेगा, रेगुलर पॉलीगन बनेगा, ठीक है। और sum of all angles of a triangle कितना होता है, 180 डिग्री होता है। अब वो रेगुलर है तो उसके जो तीनों एंगल होंगे उनके मेजर क्या होगी, सेम होगी, वो अपन ने कितने मान ली, एक्स डिग्री मान ली, ठीक है, इज इक्वल टू क्या लिख देंगे, 180 डिग्री। तो यहाँ से क्या लिखेंगे, three x is equal to 180 degree, यानी कि x degree is equal to 180 degree upon three is equal to कितना आ जाएगा, 60 डिग्री। मतलब कि हर एक इंटीरियर एंगल की वैल्यू कितनी होगी एक रेगुलर पॉलीगन के लिए, 60 डिग्री होगी, ठीक है। तो मिनिमम इंटीरियर एंगल कितना होगा अपने पास में, 60 डिग्री। इसी का सेकंड पार्ट है B part, what is the maximum exterior angle possible for a regular polygon. इस बार क्या पूछा है, मैक्सिमम, और क्या पूछा है साथ में, एक्सटीरियर एंगल। तो देखो फर्स्ट पार्ट में अपन ने मिनिमम इंटीरियर एंगल कैलकुलेट किया था, कितना आया था, 60 डिग्री, ठीक है। तो फिर अपने को, अ, एक्सटीरियर एंगल चाहिए, क्या करेंगे, 180 में से 60 को माइनस कर देंगे, तो क्या लिखेंगे, बाई ए, यानी कि फर्स्ट पार्ट से वी कैन ऑब्जर्व दैट, हम ये देख सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं, the greatest exterior angle is कितना आ जाएगा, 180 माइनस 60 डिग्री इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, 120 डिग्री। क्योंकि अगर अपने को इंटीरियर एंगल पता है, एक्सटीरियर एंगल निकालना है तो 180 में से माइनस कर देंगे, या फिर एक्सटीरियर पता है और इंटीरियर कैलकुलेट करना है तो भी अपन क्या कर देंगे, 180 में से माइनस कर देंगे, तो अपना आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही। इसमें अपन ने इसकी Exercise 3.2 को कंप्लीट किया है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.